आपका बहुत बहुत स्वागत है, मैं हूँ जीते इंशुकला और आप देख रहे हैं डिस्टर एडवाइज आज की सेशन में हम लोग बात करेंगे different types of information की बहुत सारे students का message आ रहा था कि सर O level July का result कब आएगा साथी साथ जिन्नों का सिप्तमबर में exam हो चुका है certificate कब आएगा तो इन information में क्या करेंगे आज जो यह जानकारी आपको दी जाएगी information दी जाएगी कि कब आपका O level का result आ सकता है कब आपका triple C September का result आएगा और साथी साथ अगस्त का certificate कब आएगा लेकिन आज का session शुरू होने से पहले मैं यह कहना चाहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को वीडियो शेयर कर दीजिए और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो वो subscribe कर लें जिससे उनको triple C O Label ठीक है A Label जो भी है निलिट के different types of courses चलते हैं उनसे संबंधित जो भी notification आएगी वो उनको मिल जाएगी इसलिए चैनल को क्या कर लिजे subscribe कर लिजे clear है साथी साथ मैं एक बात और बताना चाहूँगा आपको यहाँ पर कि triple C October का examination date भी आ गई है और admit card की भी date आ गई है clear है जो October का admit card है वो आज से आपको मिल जाएंगे उमीद है साम तक क्या हो जाएगा upload हो जाएंगे तो सभी लोग download कर लेंगे clear है अभी upload नहीं हुआ है लेकिन साम तक upload हो जाएंगे साथी साथ October का जो exam होना है वो 12 October से 18 October के बीच में होना ठीक है 12 से start होगा और 18 तक चलेगा clear है सभी को तो यह आपकोबर से related और अब बात कर लेते हैं आज की session की तो सबसे पहला क्या है भाई O-Level July का result कब आएगा निलिट ने जो July 2019 में O-Level की परिच्छाएं कराई थी examination कराया था उसका result जो है यह 20 से 25 October तक क्या हो जाएगा आ जाएगा clear है और यह बात मेरी निलिट को Friday को हुई थी clear है Friday को निलिट में क्या हुई थी बात हुई थी तो उन्होंने जैसा बताया है वैसा ही मैं आपको बता रहा हूँ clear है उन्होंने कहा है कि 20 से 25 October तक आपका O label का क्या हो जाएगा result आ जाना चाहिए clear है मतलब 20 से 25 के बीच में किसी भी डेट में आपका O label का result आ सकता है लेकिन कोई technical problem ना हो तो clear है उन्होंने बोला है कि 20 से 25 तक क्या होगा आपका O label का result आ जाएगा clear है अब बात करते हैं next query की जो बहुत सारे student कर रहे है triple C September 2019 का result कब तक आएगा तो triple C जो September में हुआ था भाई उसका result 19 October से 30 October तक कभी भी आ सकता है क्योंकि 18 October तक जो है October का session के बच्चों का चलेगा students का चलेगा भाई पेपर चलेगा तो 18 को जैसे ही पेपर खतम होगा उसके बाद पूरी-पूरी संभावना है कि सिप्तमबर का क्या होगा result आ जाएगा clear है तो आप मान के चलिए 19 October से 30 October तक कभी भी आ सकता है ऐसा उन्होंने क्या किया है बोला है clear है तो 19 October से 30 October तक कभी भी आपका result आ सकता है का result तो आ गया है लेकिन अब हो सोच रहे हैं हमारा certificate कभ आएगा तो उसकी भी बात कर लेते हैं ट्रिपल सी अगस्त का जो certificate है यह 25 October से 10 November के बीच में कभी भी आ सकता है 25 October से 10 November तक के बीच में कभी भी आ सकता है ऐसा क्या हुए बात होई है clear है तो आप 25 के बाद ही मानके चलिए clear है और 10 November से पहले ही क्या हो जाएगा आपका आ जाएगा डेट यह 25 से 10 November के बीच में आपका 9 का certificate आ जाएगा जिन लोगों ने अगस्त में ट्रिपल सी का एक्जाम दिया था result आ चुका है उनका certificate के लिए वो लोग बेट कर रहे है तो आप मानके चलिए 25 October से 10 November तक में कभी भी आपका certificate आ सकता है clear है तो यह थी आज की तीन informations clear है तो जादा से जादा वीडियो को share कर दीजिए like कर दीजिए और latest information पाने के लिए triple c o level a level related channel को subscribe भी कर लीजिए साथी साथ कहीं पे भी आपको problem है तो आप comment कर सकते हैं और description में मेरा whatsapp number मिल जाएगा तो आप whatsapp करना चाहें तो whatsapp भी कर सकते हैं clear है तो मिलते हैं next information के साथ good bye